Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो के अंदर हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा Sickle cell Anemia के ऊपर। ये जो अनीमिया है आप प्लस टू में भी पढ़ के आए होगे और आपका ये बीएससी nursing के अंदर भी है। आपका जो ब्लड का चैप्टर है एनाटॉमी के अंदर, उसकी जो डिजीज कंडीशन है वहाँ पे हम अनीमिया पढ़ते हैं, ठीक है। या फिर आपका ये न्यूट्रिशन के अंदर भी आता है, हर सब लगभग हर सब्जेक्ट के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा। तो देखिए शुरुआत करते हैं Sickle cell Anemia. इसके अंदर क्या होता है, जो आरबीसी है उसके अंदर एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन होता है, ठीक है। विच अब एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन होगा तो क्या होगा आपका, which in absence of oxygen, oxygen को अच्छे से कैरी नहीं कर पाएगा, बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी होगी, ठीक है। एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन की वजह से convert into a sickle shape, जो आपकी आरबीसी की शेप है वो सिकल शेप, सिकल यानी दाती होती है आपकी एक तरह की, वैसी शेप की आपकी ये आरबीसी आपको देखने को मिलेगी और जो कि रप्चर हो जाएगी ईजिली। यानी जो आपकी आरबीसी का जो डेथ पीरियड है वो वैसे तो कितना होता है आपका 120 डेज़ का होता है, लेकिन यहाँ पे जो आरबीसी है वो आपकी 10 से 20 डेज़ के अंदर डाई हो जाएगी, ठीक है। क्या होता है, आरबीसी के अंदर एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन होगा जिसकी वजह से आरबीसी की शेप कैसी हो जाएगी आपकी, सिकल शेप की हो जाएगी, ठीक है। और ऐसी शेप की आरबीसी आपकी ज़्यादा टाइम तक सर्वाइव नहीं कर पाएगी, ठीक है। और ये जो शेप है ऐसी क्यों होती है आपकी, ये इसका भी रीज़न है आपका, it occur due to substitution of glutamic acid to valine, ठीक है। एक जगह पे जहाँ पे आपका, कहाँ पे, at the position of six of the beta globulin, ठीक है। अभी एक ये जो थैलेसीमिया वाली वीडियो थी उसके अंदर मैंने आपको बताया था हीमोग्लोबिन की स्ट्रक्चर के बारे में। हीमोग्लोबिन में क्या होता है आपका, हीम और ग्लोबिन दो पार्ट प्रेजेंट होते हैं। तो हीमोग्लोबिन आपका हीम प्लस ग्लोबिन से मिलके बना होता है। हीम के अंदर आयरन और पोरफाइन पोरफायरिन होता है आपका, ये कलर प्रोवाइड करते हैं आपके ब्लड को। और ग्लोबिन आपका क्या है, एक प्रोटीन है जिसके अंदर दो चेन होती है, एक अल्फा चेन एक बीटा चेन, ठीक है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है Sickle cell Anemia के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, जो आपका देखिए जो at the position of six of the beta globulin polypeptide, जो आपकी बीटा चेन है हीमोग्लोबिन की, वहां पे क्या देखने को मिलेगा, सब्स्टिट्यूट हो जाएगा आपका ग्लूटामिक एसिड वेलाइन के साथ, ठीक है। ये दोनों ही क्या है, अमीनो एसिड हैं, लेकिन जहां पे ग्लूटामिक एसिड होना चाहिए वहां पे क्या आ जाएगा आपका, वेलाइन अमीनो एसिड आ जाएगा, जिसकी वजह से आपकी जो आरबीसी की शेप है वो सिकल सेल की हो जाएगी, ठीक है। इस वजह से जो सिकल सेल हैं आपकी वो ब्लॉक कर देती हैं ब्लड वेसल्स को वेरियस ऑर्गन की और डैमेज कर देती हैं उनको, जैसे कि आपका ब्रेन हो गया, किडनी होगी, लंग्स होगी, स्प्लीन हो गया। यहाँ पे जो आपकी ब्लड वेसल्स हैं वो थोड़ी क्या होंगी, थोड़ी कंस्ट्रिक्ट होंगी और जो सिकल सेल की आरबीसी है वो, वो यहाँ से क्रॉस नहीं कर पाएंगी और उस ब्लड वेसल को ब्लॉक कर देंगी और आगे आपका ब्लड सप्लाई नहीं पहुंच पाएगी, ठीक है।
तो काफ़ी सारा नुकसान होता है इसकी वजह से। सिकल सेल की जो शेप है आरबीसी की अगर वो हो जाए तो पेशेंट के अंदर काफ़ी तरह के सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे। It is also inherited autosomal recessive trait like thalassemia. ये बताया गया है जैसे थैलेसीमिया आपका जेनेटिक कंजेनाइटल होता है जो बाय बर्थ ही आपको देखने को मिलेगा बच्चे के अंदर, जैसे कि वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन के अंदर फैलता है, ऐसे ही इसके बारे में बताया गया है कि ये भी इनहेरिटेड होता है, ठीक है, इनहेरिटेड होता है और ऑटोसोमल होता है और रिसेसिव ट्रेट का आपका एक अनीमिया होता है। Patient with sickle cell disease are resistant to falciparum malaria in early childhood. ये बताया गया है आपको जो पेशेंट है आपके सिकल सेल डिजीज के साथ वो रेसिस्टेंट होते हैं फैल्सीफेरम मलेरिया के। अगर किसी बच्चे को sickle cell Anemia है और उसको बचपन में मलेरिया हो गया है तो उसको फैल्सीफेरम जो मलेरिया है वो नहीं होगा, ठीक है, ये बताया गया आपको यहाँ पे। ट्रीटमेंट क्या रहेगा अब इसका, देखिए ब्लड ट्रांसफ्यूज़न ही ट्रीटमेंट रहेगा आपका sickle cell Anemia वाले पेशेंट का भी, ठीक है। साइन सिम्टम देखिए आपको क्या बताए गए हैं, क्या देखने को मिलते हैं, ये आपको हर तरह के अनीमिया के साइन सिम्टम बता दिए गए हैं। देखिए जो स्किन है उसका जो कलर है वो लैक ऑफ कलर हो जाएगा, क्योंकि हीमोग्लोबिन ही हीम ही है जो आपकी स्किन को भी एक तरह से कलर प्रोवाइड करता है, रेड कलर का अगर अच्छा ब्लड होगा तो। स्किन का जो कलर है वो लैक ऑफ कलर पेलोर आपको देखने को मिलेगी। डिलेड वाउंड हीलिंग होगी, जो अगर किसी पेशेंट को चोट लग जाएगी तो उसकी जो वाउंड हीलिंग है वो कैसे देखने को मिलेगी, बहुत टाइम लगेगा किसी भी वाउंड को हील होने में। एंड कोल्ड इंटॉलरेंस, ठीक है, ठंड को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा पेशेंट। जो रेस्पिरेशन है उसके अंदर क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे, टैकीपीनिया देखने को मिलेगा, यानी जो आपकी रेस्पिरेशन रेट है वो बढ़ जाएगी, या फिर डिस्पीनिया देखने को मिलेगा, डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग आपको देखने को मिल सकती है। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के अंदर क्या चेंज होंगे, टैकीकार्डिया, जो आपकी हार्ट रेट है वो इंक्रीज हो जाएगी, कार्डिक आउटपुट भी इंक्रीज हो जाएगा, एंजाइना आपको देखने को मिल सकता है, यानी चेस्ट पेन देखने को मिल सकता है, कार्डियोमेगैली यानी जो हार्ट है उसका जो साइज है वो बड़ा हुआ देखने को मिल सकता है। जेनाइटो यूरिनरी जो सिस्टम आपका, वहाँ पे आपको क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे, हिमेचूरिया, यूरिन के अंदर आपका ब्लड आ सकता है, इरेगुलर मेंसेस हो जाएंगे फीमेल के अंदर, loss of libido, loss of libido का मतलब है डिजायर टू सेक्स, तो ये लॉस हो जाएगी पेशेंट की मेल के अंदर और फीमेल के अंदर भी। एंड इम्पोर्टेंस भी देखने को मिल सकती है, इम्पोर्टेंस यानी जो फर्टिलिटी है मेल की वो लॉस भी हो सकती है। न्यूरोलॉजिकल यानी ब्रेन के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा अनीमिया का, हेडेक हो सकता है, इरिटेबिलिटी रहेगी, एपैथी पेशेंट को क्या है एब्सेंस ऑफ सेंसेस रहेगी, नमनेस देखने को मिलेगी, सुन रहेंगे आपके हाथ पर। जीआईटी ट्रैक्ट के अंदर क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे, भूख नहीं लगेगी, एनोरेक्सिया का मतलब होता है भूख ना लगना, नोजिया का मतलब होता है फीलिंग ऑफ वोमिटिंग देखने को मिलेगी, डायरिया या फिर कॉन्स्टिपेशन, ठीक है, दोनों ही कंडीशन आपको देखने को मिल सकती हैं। जनरल अपीयरेंस, जो पेशेंट है वो कैसा आपको दिखाई देगा, फैटीग थका हुआ दिखाई देगा, वीकनेस उसके अंदर आपको देखने को मिलेगी, पेशेंट का वेट लॉस हो जाएगा, जो मसल टोन है वो भी डिक्रीज हो जाएगी। उसके बाद जो पर्नीशियस एनीमिया है उसका एक खास साइन सिम्टम आपको यहाँ पे बताया गया है कि पर्नीशियस एनीमिया के अंदर जो पेशेंट है उसकी जो टंग है वो रेड, बीफी रेड आपको देखने को मिलेगी। ये क्वेश्चन आपसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है, ठीक है। सोर माउथ देखने को मिलेगा और beefy red tongue pernicious anaemia वाले पेशेंट के अंदर देखने को मिलेगी। ये जो साइन सिम्टम थे ये आपके ऑल टाइप ऑफ अनीमिया के अंदर बताया गया है कि थकान होगी, फटीक होगी, एचबी का लेवल कम हो गया है तो ऑब्वियस ही बात है ऑक्सीजन कम आएगी तो पेशेंट थका हुआ रहेगा, ठीक है। ऑक्सीजन ब्रेन तक कम कम पहुंचेगी आपकी तो क्या होगा, हेडेक ही होगा। उसके बाद देखिए डायग्नोसिस आपको क्या करवाने चाहिए एनीमिया वाले पेशेंट के अंदर, या फिर क्या चीज़ें आपको कम देखने को मिलेंगी जिस पेशेंट को अनीमिया होगा। एचबी का level decrease the level of, ये जो सारी चीज़ें बताई इनका जो लेवल है वो कम देखने को मिलेगा। एचबी का लेवल कम होगा, अर्थ्रोसाइट काउंट यानी जो आरबीसी का नॉर्मल नंबर है वो कम रहेगा, पैक्ड सेल वॉल्यूम भी आपका कम देखने को मिलेगा, मीन कार कार्पसल्स यानी सेल्स, कार्पसल्स सेल्स को ही बोलते हैं आप, हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन ये कितना देखने को मिलेगा। इसका क्या मतलब होता है, एम सी एच सी यानी मीन कॉर्पसल्स हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन का, it mean the percentage of haemoglobin in one R B C, ठीक है। ये नॉर्मल कितनी होती है, थर्टी थ्री परसेंट होती है, लेकिन ये भी आपको डिक्रीज देखने को मिलेगी। उसके बाद देखिए मीन कार्पसल्स हीमोग्लोबिन लेवल वो कितना देखने को मिलेगा, या फिर इसका क्या मतलब होता है, amount of haemoglobin in one RBC, एक आरबीसी के अंदर आपका कितना हीमोग्लोबिन है तो वो आपका थर्टी पिकोग्राम होता है, वो भी आपको कम देखने को मिलेगा। मीन कॉर्पसल्स वॉल्यूम एमसीवी, इसका क्या मतलब होता है, average volume of single RBC, यानी एक आरबीसी कितनी जगह पे आई हुई है, कितना वॉल्यूम वो कवर कर रही है, तो वो नॉर्मली आपका 90 क्यूबिक माइक्रोमीटर होता है, वो भी आपको डिक्रीज देखने को मिलेगा। तो ये सारी ही चीज़ें आपको डिक्रीज देखने को मिलेंगी किस पेशेंट के अंदर, आपके जो जिस भी पेशेंट को अनीमिया होगा वहाँ पे ये सारी चीज़ें कम देखने को मिलेंगी, ठीक है। ये डायग्नोसिस आपके बताए गए हैं इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा अनीमिया का जो टॉपिक है वो कंप्लीट होता है। अब तक की सारे वीडियोस के अंदर हमने अनीमिया को कवर किया है साइन सिम्टम के साथ और डायग्नोसिस के साथ। सो थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आई होप आप सबको ये सारी चीज़ें समझ आई होंगी। Thank you.